एक ये कैटेगरी जो रिलेशनशिप में है और बैलेंस नहीं कर पा रहा है ना, उसके नंबरों की धज्जियां उड़ी हुई है, ठीक है, उसका जो पार्टनर है वो उसको इतना टाइम खा जाता है, उसका इतना दिमाग खा जाता है या खा जाती है कि उसको पढ़ाई में उसका असर दिख रहा है और सब चिल्ला रहे हैं, है ना। दिमाग में अपने थॉट्स ना एकदम स्ट्रेट होने चाहिए, भाई मेरे को ये चीज करनी है और मेरे को दिखावे के लिए कोई काम, दिखावे के लिए काम करोगे उसमें सब टाइम जाएगा, कोई वर्थ नहीं होगा। हम किसी के पीछे जाते हैं उसी में मजा आता था, अगर वो पलट के हमारे पीछे आने लगे तो मजा नहीं आता था। I used to cut off. तो वो हमेशा I wanted कि भाई ये वन साइडेड वाला चीज रहे और उससे मेरा समय बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। Hello everyone, this side Sanjiv Pandey और आज बात करेंगे हम relationships के बारे में, relationships during your student life, ठीक है। तो स्कूल लाइफ में जब आप होते हो तो यस there are दुनिया भर के हॉर्मोन्स, दुनिया भर की चीजें जो आप सुन रहे होते हो, आप एक्सपीरियंस कर रहे होते हो, ठीक है, और जिसकी वजह से यू मतलब सूनर और लेटर, आज या कल, कभी ना कभी कुछ अट्रैक्शन जैसी चीज हो जाती है, है ना, कुछ अफेक्शन सा हो जाता है। तो आ, आज इसी बारे में बात करेंगे, क्लियरली बात करेंगे, ऐसी बात जो नॉर्मली टीचर्स थोड़ा सा नहीं बात करते उस बारे में हम बात करेंगे एंड और इस बात को एक क्लियर तरीके से समझेंगे क्या relationships हमारी पढ़ाई पर असर डालता है या नहीं डालता है, ठीक है। और एक और चीज, वीडियो के एंड में मैं एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा मेरे स्कूल टाइम की, ओके, तो ध्यान से देखें इसको। सो, सर ये जो बता दो कि जो रिश्ता होता है, relationships जिसको कहते हैं, ठीक है, क्या ये असर डालते हैं? यस। सो इसके लिए आपको ये समझना होगा कि आप किस कैटेगरी के बच्चे हो, ठीक है। क्या आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो या रिलेशनशिप में अभी नहीं हो, चाहे बच्चा सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, जिस भी एज में हो, ठीक है। और देखो कुछ लोग सोचेंगे कि यार ये बात करनी सही है क्या इस प्लेटफॉर्म पर, मुझे लगता है सही है, क्योंकि ये कहाँ देखा जा रहा है, यूट्यूब पर, ठीक है, जहां पर ऑलरेडी दुनिया भर की तरह की वीडियोस जो है आप देख रहे होते हो। So discussing it over here, ठीक है, को मुझे लगता है कि कोई दिक्कत का विषय, इनफैक्ट इसमें और क्लैरिटी मिलेगी, ओके। सो कुछ लोग हैं जो रिलेशनशिप में हैं, कुछ हैं जो नहीं है। इसमें भी फर्दर कैटेगरी पता है क्या है, इसमें भी दो कैटेगरी है। एक जो बैलेंस कर पा रहे हैं सही तरीके से अपने रिलेशनशिप और पढ़ाई को, है ना, रिलेशनशिप एंड Study को प्रॉपरली बैलेंस कर पा रहे हैं, और कुछ लोग हैं जो बैलेंस रिश्ते में हैं लेकिन बैलेंस नहीं कर पा रहे।
ओके, जो रिलेशनशिप में नहीं है उनकी भी दो कैटेगरी है। आप बताना कि आप इस एक, दो, तीन और चार किस कैटेगरी में आते हो, मैं भी बताऊंगा, ठीक है, अपने बारे में, अपने स्कूल टाइम के बारे में। सो, अ, जो नहीं है उसमें भी दो कौन से कौन से हैं। एक जो चाहते हैं कि यार उनका भी कुछ हो, और एक है जो नहीं चाहते, जो जिंदगी में इतने अपने चीजों में फोकस्ड हैं, है ना, अपने फ्यूचर को लेके या अपने खुद के सेल्फ ग्रोथ में, कि वो नहीं चाहते, ठीक है। हाँ भाई, ऐसे लोग भी होते हैं। और एक जो चाहते हैं, सर अब इन सब कैटेगरी में से आपने सोच लिया होगा कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हो। ऑफ कोर्स ये तो बहुत क्लियर है कि अगर आप नहीं चाहते तो भाई कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, है ना। नहीं चाहते तो कुछ करना ही नहीं है, है ना। जस्ट रिलैक्स एंड कंग्रेचुलेशंस, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके, आप सही रास्ते में हो and no issues no worries. कोई कुछ भी बोले, है ना, दुनिया भर का जो दोस्त होते हैं, पीयर प्रेशर होता है, है ना, बोलेंगे यार क्या है यार, ऐसा थोड़ी है, तेरे को फीलिंग ही नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, है ना। तो वो सब चक्करों में नहीं पड़ना है। ओके, आप सही डायरेक्शन में हो, अपने काम में फोकस्ड हो, अपने पढ़ाई में फोकस्ड हो, कीप डूइंग इट। ओके, कोई कुछ भी बोले फर्क नहीं पड़ता, आपको अपने, अ, चीज से फर्क पड़ना चाहिए। ऑलराइट, दूसरी चीज कि जो स्टडी को और रिलेशनशिप को बैलेंस कर पा रहे हैं, इसका मतलब क्या होता है कि आपका जो पार्टनर है, ठीक है, इफ यू आर गर्ल तो लड़का and if you are boy तो लड़की जनरली, ठीक। तो आपका जो पार्टनर है, ठीक है, वो आपको इतना बढ़िया तरीके से आपके साथ, अ, टाइम स्पेंड करता है या बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड वे में एंड एक बैलेंस तरीके से टाइम स्पेंड करता है। उसको पता है कि भाई हमको हफ्ते में बस एक दिन हमको ऐसे मिल लेना है, बातें शेयर करते एक दूसरे से बहुत अच्छा लग जाता है। और उसके बाद फोन पर भी हम कितनी देर कम्युनिकेट करते हैं वो भी रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। तो दोनों ने एक दूसरे को प्रॉपरली बैलेंस कर रखा है। और अगर ऐसा कुछ है, इससे पता है क्या होता है, इससे ये भी होता है कि आपकी पढ़ाई और बेटर होती है। कई बार आप जब अपनी फीलिंग शेयर कर पाते हो, तो ऐसे लोग जो ये बैलेंस कर पाते हैं, they don't have any problem, वो और अच्छा एक्सेल कर पाते हैं अपनी पढ़ाई में इस चीज की वजह से। तो भाई उनके लिए भी कोई दिक्कत का विषय नहीं है। यहां पर भी मैं लिख देता हूं नो दिक्कत, कैरी ऑन, ठीक है। और कोशिश करो पढ़ाई में और बेटर करो, उस चीज की वजह से पढ़ाई में और बेटर करो, ठीक है। यहां पर भी मैं क्या लिखूंगा, नो दिक्कत, नहीं तो गलत समझ लेंगे, नो दिक्कत, कीप फोकस्ड, ओके। तो यहां पर कोई दिक्कत नहीं, यहां पर दे आर एब्सोल्युटली सॉर्टेड, है ना। दिक्कत किसके तरफ आती है, जो थोड़ा मिड में है, जो थोड़ा कंफ्यूज्ड जोन में है, जो दिक्कत में है एक्चुअली, ठीक है। एक ये कैटेगरी जो रिलेशनशिप में है और बैलेंस नहीं कर पा रहा, है ना, उसके नंबरों की धज्जियां उड़ी हुई है, ठीक है। उसका जो पार्टनर है वो उसको इतना टाइम खा जाता है, उसका इतना दिमाग खा जाता है या खा जाती है कि उसको पढ़ाई में उसका असर दिख रहा है और सब चिल्ला रहे हैं, ठीक है। घर वालों को भी कहीं ना कहीं हिंट है, होता है वो, ओके। और दूसरा जो मिड जोन में आते हैं वो ये है कि रिलेशनशिप में नहीं है पर चाहते हैं, पूरा टाइम वो उसी तलाश में होता है, जहां जाएंगे उसी तलाश में होता है, ठीक है, मौके की तलाश में होता है। तो ये दोनों जो है ये दिक्कत वाले लोग। अब यहां पर क्या करना है ऐसे में, ठीक है, मेरे को लगता है कि मेजोरिटी, अ, जो जनता होगी वो नॉट मेजोरिटी पर कई लोग होंगे जो यहां पर होंगे जो इस वीडियो को कंप्लीटली देखेंगे और समझेंगे। सो बैलेंस अगर नहीं कर पा रहे हो तो भाई आपको पता है क्या करना है। आपके लिए ये रेड सिग्नल है and you should stop it, है ना। यहां पर हम लिख देते हैं स्टॉप। लेकिन ये स्टॉप भी कैसे करना है वो इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप जब रिलेशनशिप में हो आपका पार्टनर भी उतना ही, अ, उसका हिस्सा है, तो इसमें आप इतना सही तरीके से, इतना कन्विंसिंग तरीके से, राइट अप्रोच के साथ जब आप बात करोगे तो वो चीज स्टॉप हो सकती है, या एक समझो, अ, टाइम बीइंग का ब्रेकअप हो या जो भी हो, ठीक है, पर वो वहां पर जरूरी होगा, फुल स्टॉप लगाना दोनों के लिए अच्छा होगा, ओके। तो ये बात आप बहुत ही जेन्युइन, बहुत ही, अ, जेन्युइन एडवाइस होगी कि अगर दिक्कत दे रहा है वो आगे जाके और प्रॉब्लम बढ़ेगी, तो फिलहाल के लिए स्टॉप लगाना जरूरी है, ओके। तो और लास्ट में मैं एक और चीज बताऊंगा, ठीक है, ये सबका जो एक कंक्लूजन होगा सभी लोगों के लिए वो बताऊंगा मैं। उसके बाद जो है रिलेशनशिप में नहीं है एंड they want, तो ये वांट भी दो टाइप का होता है, ठीक है। एक तो ये होता है कि वो अकेलापन है, ठीक है, उनको अपनी फीलिंग शेयर करनी है पर कोई ऐसा लगता नहीं है कि कोई अपना हो, कोई अपना जो गाना है, ठीक है, तो ये वाली फीलिंग। दूसरा होता है जो फ्लॉन्ट करने के लिए, थोड़ा शो ऑफ करने के लिए करते हैं, शो ऑफ कैटेगरी। तो अगर आप शो ऑफ करने के लिए जा रहे हो, anything for show off, I always, I strictly want them to stop it, don't go.
Don't go for it. तुम और मुसीबत बटोरोगे और कुछ नहीं होगा, ठीक है। तुमको बहुत बहुत दिक्कत होने वाली है इफ यू आर कोई भी काम, सिर्फ यही नहीं, कोई भी काम शो ऑफ के लिए कर रहे हो, ठीक है। Should be sorted in your mind in, है ना, दिमाग में अपने थॉट्स ना एकदम स्ट्रेट होने चाहिए, भाई मेरे को ये चीज करनी है और मेरे को दिखावे के लिए कोई काम, दिखावे के लिए काम करोगे उसमें सब टाइम जाएगा, कोई वर्थ नहीं होगा जिंदगी में, वैसे उससे भी नीचे गिरोगे, ठीक है। और जो लोग अकेलेपन की वजह से कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए मैं सीरियसली कहूंगा कि देखो, सिर्फ तुम ऐसे नहीं हो जो कि, आ, या सिर्फ वो रिलेशनशिप ही तुम्हारा अकेलापन दूर नहीं करेगी। You, you have your parents, you have your siblings, है ना, भाई बहन, कोई दिक्कत नहीं। थोड़ा सा अगर डिफरेंस है अगर एज का भी, तब भी तुम थोड़ा सा कन्विंस करने का, थोड़ा सा बात करने का, नॉट कन्विंस, बात करने का, ठीक है। मेक देम योर फ्रेंड। आपके ओरिजिनल फ्रेंड्स होते हैं, ठीक है, they may be girl boy, फर्क नहीं पड़ता, बट उनके साथ भी जब आप वो बॉन्ड बना लेते हो, शेयरिंग करते हो, ठीक है, तो वो दिक्कत दूर हो सकती है। आप सोशलाइज होगे, आपको अच्छा लगेगा, अपनी पढ़ाई पे भी फोकस कर पाओगे। तो मैं ऐसे में मतलब अगेन आई विल रिकमेंड कि आप यहाँ पर अपने फ्रेंड, फैमिली, ठीक है, भाई बहन, इन सब के साथ अपने, अ, लाइफ को बहुत बेहतर कैरी ऑन कर सकते हो, ठीक है। अब मैं, अ, कुछ कंक्लूजन बताना चाहूंगा for all type of students. आप, आप लोग नीचे कमेंट में बताना आप कौन सी कैटेगरी में आते हो, ठीक है। सो, इसमें एक बात समझना कि ना, चाहे किसी भी तरह का रिलेशन हो, कोई भी, मतलब मे बी, अ, आप, अ, अच्छा कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे हो, जो भी कैटेगरी में आप आ रहे हो, कोई भी चीज समय लेती है, इट टेक्स टाइम। और ये टाइम कहां से आएगा? आपका मेजॉरिटी टाइम जो है आपके गोल की तरफ होना चाहिए। And obviously this is not the goal of your life, है ना, this is part of your life, this is not heart of your life. तो उस गोल के लिए जो आपका टाइम है आपके पास बचता है, उस टाइम में से ही कुछ टाइम निकल के इसमें जाने वाला है। तो अगर ये इससे ज्यादा प्रोडक्टिव, जैसे इस केस में थोड़ा टाइम जा रहा है पर उससे ज्यादा प्रोडक्टिविटी, उससे ज्यादा, अ, मेंटली आप ज्यादा स्ट्रांग बन के आ रहे हो, जिससे आप अपनी लड़ाई और स्ट्रांगली लड़ पा रहे हो, तो फिर वेल एंड गुड। पर आप उस कैटेगरी में नहीं हो, don't try to do it, ठीक है। जो अकेले जिंदगी में जंग लड़ने वाले कैटेगरी भी होती है, ठीक है। तो आप अपने आप को ना कोशिश करो कि यहां और यहां से हटा के या तो आप इधर हो कंप्लीट, या तो आप इधर।
ठीक है, जो बच्चे मैंने मतलब अक्सर देखा हुआ है कि जो बच्चे अप टू ट्वेल्थ की मैं अगर बात करूं और, और ज्यादा स्ट्रांगली टेंथ तक की, तो मेजोरिटी इस कैटेगरी में आते हैं, नॉट इन दिस कैटेगरी. कुछ लोग होते हैं बहुत स्मार्ट, बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो यहाँ पे आ सकते हैं, पर उसका मतलब ये नहीं कि जो इधर आते हैं वो स्मार्ट और एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं होते। ठीक है, इसमें और ज्यादा स्मार्ट और एक्स्ट्राऑर्डिनरी लोग होते हैं। ओके, तो मैं जानता हूँ ये एज जो है काफी ज्यादा कंफ्यूजन वाला एज होता है। इसमें आप टीन एज से आप धीरे धीरे मूव हो रहे होते हो थोड़ा मेच्योरिटी की तरफ। ठीक है, सही गलत जो है वो समझ नहीं पाते। पेरेंट्स ज्यादा इंडिया में कंफर्टेबल नहीं होते इन सब चीजों से के बारे में डिस्कस करने के लिए। मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने बच्चों का अच्छे दोस्त बनिए और उनके साथ में ऐसी चीजें भी शेयर करिए, दैट इज इंपॉर्टेंट, राइट। और इसके अलावा जिंदगी में जब सक्सेस मिलेगा ना, आपने देखा होगा कि बदसूरत लोग भी सुंदर दिखने लगते हैं, ठीक है, और तुम्हारे जिंदगी में ऐसे कोई बदसूरत होता नहीं है, पर मैं जनरली बता रहा हूं कि शक्ल सूरत कोई मायने नहीं रखेगी और कैसा भी इंसान आपको पसंद आने लगेगा अगर उसके पास सक्सेस है, या अगर आपके पास सक्सेस है तो पूरी दुनिया आपके आपकी फैन होगी, ठीक है, आपके आपसे इंस्पायर होगी। तो you should have that mindset कि भाई अगर सक्सेसफुल बनूंगा ना या बनूंगी ना तो ऐसे तो ये सब चीजों की मेरी जिंदगी में कमी नहीं होगी और आसान होगा मेरा, मुझे मेरा सही रिलेशनशिप जो इस ऐसी प्यार मोहब्बत वाली रिलेशनशिप होती है उसको पाना। इसके अलावा you have your family, you have your mummy papa जो और ज्यादा बॉन्डिंग वाला रिलेशनशिप आपके साथ कैरी करते हैं। आप किसी भी कैटेगरी में हो, उनकी रिस्पेक्ट, उनसे प्यार सबसे हाईएस्ट होना चाहिए, ठीक है। और फाइनली जो मैंने बोला था सर अपने बारे में तो बताया ही नहीं आपने, मैं स्कूल में किस कैटेगरी में आता था, आ, तो मैं आपको मैं जेन्युइनली बताऊंगा, ठीक है। I was in this category, I was in this category, ऐसा कुछ, मतलब नॉट एग्जैक्टली शो ऑफ, पर कहीं ना कहीं इनके भी बीच में कि लगता था यार अपने को भी थोड़ा सा ऐसा ना स्वैग में होना चाहिए, हर टाइप की चीज जिंदगी में ट्राई करनी, उस तरह का माइंडसेट हुआ करता था। बट पता है एक चीज और थी कि हम किसी के पीछे जाते हैं उसी में मजा आता था, अगर वो पलट के हमारे पीछे आने लगे तो मजा नहीं आता था। I used to cut off, ठीक है। तो वो हमेशा I wanted कि भाई ये वन साइडेड वाला चीज रहे और उससे मेरा समय बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। आई वाज दैट स्मार्ट, ठीक है। भले पढ़ाई में बाद में धीरे धीरे दिमाग खुला, पर ये चीज इस तरीके से थी, ठीक है। एकदम जेन्युइन बता रहा हूँ, शायद कोई वीडियो देख भी रहा हो ऐसा। तो आ, आपके लिए भाई कोई सही इसमें कुछ सही गलत कुछ नहीं है, but again you need to be that smart कि सबसे बड़ी चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपका गोल, ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट रिलेशन है आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली, ठीक है। अगेन ये रिलेशनशिप भी बहुत आगे जाके, मतलब लाइफ में जब तुम पढ़ाई कर लेते हो, जब तुम एक पॉइंट पे आ जाते हो where you can balance it, तो वो आसान हो जाता है। मतलब मेरे केस में बता रहा हूँ कि मतलब फाइनली आगे जाके मेरी जो शादी हुई वो कौन सी टाइप की शादी हुई, लव अरेंज, वो आप कमेंट करके बताओ, कई लोगों को पता होगा, ठीक है। सो uh, कैसा लग रहा हूँ मैं हंसते हुए, ठीक है, कोई बात नहीं। इसी के साथ वीडियो करते हैं एंड, और I hope कि आपको एक क्लैरिटी मिली होगी कि भाई मेरे को किधर होना चाहिए एंड uh, मैं जो कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ, ठीक है, वो चीज समझना बहुत जरूरी है। इसके बाद करते हैं वीडियो को एंड, मिलते हैं अगली टॉपिक में, अगली वीडियो में। Till then bye, keep keep learning, keep growing, keep loving your parents, keep whatever you doing. Bye bye.
Download the app now.